इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं LIC के IPO की लिस्टिंग के बारे में मेरा नाम है शुभान स्चौरस या तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं दिखिए अगर अभी तक आपने अमारे टेलिग्राम चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लिंक आपको डिस्क प्राइस पर होती भी नज़राई आपको बता दें कि इस IPO का इशू प्राइस करीब 940 रुपे के आसपास रखा गया था यानि 940 रुपे में आपको एक शेयर अलोट हुआ था और इसकी लिस्टिंग करीब 860 रुपे के आसपास होती भी नज़राई यानि लिस्टिंग के जाए तो यह IPO डिसकाउंट प्राइस पर ही ओपन होता हुआ नज़राया अब दीकिए यह 5 मिनिट का चार्ट है यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर इसकी लिस्टिंग होई और लिस्टिंग के आप देख सकते हैं 5 मिनिट के अंदर ही जबरदस्त उचाल इसमें देखन लगातार शेर उसके बाद नीचे जाता हुआ नज़राया आप देख सकते हैं यहां पर यह नीचे गया और करीब करीब यहां पर 870 रुपे के आसपास इसना सपोर्ट लिया उसके बाद थोड़ा सथ तेजी जरूर देखने को मिली 900 रुपे के आसपास तक यह गया उसके लगातार यह शेर नीचे जाता हुआ नज़राया अब गिरावट क्यों ही है इस पर हम बात करेंगे आगे इसमें क्या करना है इस पर भी हम लोग चर्चा करेंगे तो सबसे पहले बात करते हैं कि गिरावट क्यों हुई है आपको बता होगा कि यहां पर रेटेल निवेशक और policy holder category बनाई गई थी उनको काफी जादा यहाँ पर shares दिये गए थे अब दिखे बहुत सारे share में इस IPO में ऐसे निवेशक थे जन्होंने पहली बार apply किया है उनको तो 100 रुपए का भी loss हो जाए तो उनको यह लगता है कि भाई मुझे loss होने लगा तो निश्चित रूप से ऐसे निवेशक जो रिटेल निवेशक थे जन्होंने नया नया apply किया है या जो लंबे समय तक नहीं रखना चाहते थे वो थोड़े से profit में या थोड़े से loss में यहाँ पर निकलना चाहते थे उन ही ने इस share को बेचा है क्योंकि आप देख सकते हैं जब इस share 860 रुपे के आसपास तक गया था बड़ी खरीदारी यहाँ पर आई थी और आप देखते ही देखते इस share 915 हो गया था लेकिन जैसे जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं धीरे धीर गिरावाट आती हुई नजरा ही इसका मतलब है जो निवेशक ड़ने वाले हैं या फिर जो risk free निवेशक है रिसक नहीं लेना जानते हैं वो निश्चित रूप से यहाँ पर निकलते हुए नजरा है और यहाँ से भी अनमानित थी कि आई-पो डिस्काउंट प्राइस पर ओपन होता हुए नजर आने वाला है और वहाँ पर होता हुए नजरा है कोई नई बात यहाँ पर नहीं हुई है अब दी कि आगे क्या करना है मतलब अगर शेर को होल्ड करके रखा है तो आगे क्या कर सकते हैं मुझे ऐसा लगता है कि निचले से इसमें तेजी आने की गुंजाइस बचती है क्योंकि निवेशक जो बड़े निवेशक है जो निवेशक हैं या फिर जो बड़े इनवेश्टर हैं वह इंतिजार कर रहे हैं कि यह कब यह शेर है नीचे आए और हम इसमें बड़ी का मज़ा भी आपको आता है तो मुझे ऐसा लगता है कि अभी आप अगर आपने होल्ड करके रखा है तो आपको और होल्ड करना चाहिए जो शौट तम वाले निवेशक हैं 15-20 दिन के लिए जो बने हुए उनके लिए मैं आपको बता दूँ कि करीब 850 रुपे का आप स्टॉप लगा सकते हैं इसके नीचे जाएगा तो और हो सकता है कि गिरावडा है क्योंकि आप देख सकते हैं 860 रुपे पर यह लिस्ट हुआ था रूसी के आसपास 870 रुपे पर इसने सपोर्ट जोन क्रियेट किया है आप देख पा रहे होंगे यहां पर तीन बार इसने सपोर्ट लिया है तो मुझे लगता है कि इसके नीचे नहीं जाना चाहिए लेकिन 850 रुपे का लेबल एक सेंटिमेंटल सपोर्ट जोन भी हो सकता है तो उसका आप स्टॉप लोस लगा सकते हैं उसके नीचे ज यहां से देखने को मिल सकता है क्योंकि सरकार ने जो 40% का वैलुएशन कम किया था सोचिए कि यह 40% वैलुएशन के 749 रुपे पर आया था और करीब कर यहां पर 7-8% के डिसकाउंट प्राइस पर ओपन हुआ है सोचिए अगर इसमें 40% का सरकार ने वैलुएशन कम नहीं कि करीब 1500 रुपे का होता तो इसमें कितना जादा लॉस निवेशकों का होता हुआ नजरा था तो वही मैं यहां पर बोलना हूँ 40% का जो इन्होंने सरकार ने जो यहां पर वैलुएशन कम किया था वह तो ठीक बात है लेकिन आवी जो मार्केट का सिचुएशन है उसके हिसा एसा अनमान है कि जैसे जैसे यह नीचे जाएगा बड़े निवेशक इन्दिजार कर रहे हैं कि निचले इस तरों पर इसमें खरीदारी की जाएगी तो निचले इस तरों से अच्छी खरीदारी आ सकती है तो मुझे लगता है कि मेरा यह परसनल ओपीनियन है कि लॉंग ट अच्छे रिटन आपको देखने को मिल सकते हैं इसले इस तरों पर आपको इसमें एबरेजिंग भी कर सकते हैं लेकिन थोड़ा सा वेट करना है तो चार दिन देखिए शेर कैसे परफॉर्म करता है उसके इसाब से आपको डिसीजन लेना है आपका क्या अनुमान है आप इ झाल